नमस्कार आप देख रहे हैं गर्टंत्र नियूज Breaking News गोड़ा जिला और आसपास जिले में हुई तेज बारिश से सरकंडा चौक में बना तालाब आज सुबह गोड़ा एवं गोड़ा के आसपास जिले में हुई तेज बारिश जिससे सरकंडा चौक में जमा हुआ पानी का निकासी नहीं होने के कारण तालाब बन चुका है सडक के किनारे नाले तो है लेकिन नाले के ऊपर से धक्कन लगा दिये गए हैं जिससे सरकंडा में बारिश से जमा हुआ पानी के निकलने का रास्ता ही बन्ध है जिससे पानी जमा होकर तालाब का रूप ले लिया है इस पानी से सड़क के किनारे बसे हुए घरों एवं दुकानों में पानी घुस गया जिससे लोगों काफी नुकसान जेलना पड़ा एक दुकान में तो लगभग 10,000 रुपईया का सामान पानी में बह गया वीडियो में देख सकते हैं कि किस तरह से लोग अपने अपने घरों में जमा हुआ पानी निकाल रहे है ब्यूरो रिपोर्ट गोर्डा श्रवन कुमार